मैं स्कूल में गया हूँ, मैं स्कूल में जाने के बाद में बच्चियों की तरफ से आवाज़ आई जय श्री राम जय श्री राम। बच्चियों ने आवाज़ दी जय श्री राम मेरे जाने से। तो कहने का तात्पर्य कुछ लोगों की राजनीति चल नहीं रही है, कुछ लोगों को पच नहीं रहा है देश का सौहार्द और प्रेम।
गंगापोल स्कूल के मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं balmukundacharya जो विधायक हैं हवा महल से बात करेंगे। अभी हम स्कूल में गए, वहां बच्चियों को रेस्ट में तक बाहर नहीं आने दिया गया, बंधक बना के रखा गया एक तरीके से, और वो भी देखा जहां पर मजार बनाने की कोशिश की गई है।
साहब यही हम बताना चाह रहे हैं, हम बच्चियों का भविष्य खराब करने की नीयत से नहीं है। वो हिंदू हो कि मुस्लिम हो या अन्य किसी समाज संप्रदाय के हो मानने वाले हो, सारा इस भारत का एक परिवार है। इस अखंड परिवार को खंड करने की ये योजना है। पिछले पाँच साल जो हरकतें की गई, उस हरकतों की वजह से मत मतभेद मनभेद बढ़ गए और आपस में द्वेष फैल गया। अभी भी कुछ लोग राजनीति जिनकी चल नहीं रही है, जो डिलीट हो चुके हैं, वो माहौल बिगाड़ने की कोशिश में है। मैं स्कूल में गया हूँ, मैं स्कूल में जाने के बाद में बच्चियों की तरफ से आवाज़ आई जय श्री राम जय श्री राम। बच्चियों ने आवाज़ दी जय श्री राम मेरे जाने से। उसके बाद सरस्वती का अर्चन करने की बात आई तो वहाँ बोले मंदिर बंद है, मंदिर को ताला मारा है, मूर्ति हटा दी गई है और एक हरी चादर रख के और वहाँ मजार बनाने का काम किया जा रहा है। फ्राइडे को छुट्टी रखने का नियम कर दिया है, फ्राइडे को सब जाओ नमाज पढ़ो और जो नहीं जाता है पढ़ने उनको क्लासरूम में सब पढ़ो। सब पर प्रार्थना नहीं बोलेंगे और वंदे मातरम नहीं बोलेंगे, भारत माता की जय नहीं बोलेंगे, राष्ट्रगान हम बोलेंगे नहीं। ये मुझे कैसे पता चला? मैं स्कूल में गया तो बहुसंख्य समाज की बच्चियों ने ये शिकायत कही वहां पर कि हमारे स्कूल में इस प्रकार का माहौल बना दिया गया है और स्कूल में एक बीच में लाइन डालते हैं, एक तरफ बच्चियां इस समाज की बैठेगी, दूसरी तरफ इस समाज की बैठेगी। क्या कहना चाहते हो आप, क्या बताना चाहते हो, क्यों बच्चों में मतभेद डालना चाहते हो? समझ में नहीं आया। बच्चों को मिक्सअप होने दो, भाईचारा प्रेम बढ़ने दो। ये भाईचारा प्रेम बढ़ाने की बात है कि राष्ट्र के प्रति तो भाव है नहीं और ऊपर से वहां स्कूल में अध्ययन करने के लिए आवे तो वहां ऐसा माहौल करके बच्चों को भी अलग कर दो।
विधायक रफीक खान कह रहे हैं कि ये हमारे धर्म का मामला है, हिजाब पहनना हमारे धर्म में है, और बच्चियों से जब हमने बात की वो भी कह रहे हैं कि ये सब हमारे धर्म में है।
देखिए बात ठीक है स्कूल का, लेकिन ड्रेस कोड होना चाहिए ना साहब। हिजाब भी ठीक है चलो, लेकिन गुरका, गुरके में बच्चियां पढ़ने आ रही है, क्या मैसेज देना चाहते हो आप? छोटी छोटी बच्चियां हैं, उनको पढ़ने दो साहब, क्यों उनको पढ़ने में व्यवधान बनना चाहते हो? हमने तो बच्चियों से उनकी समस्याएं पूछी है, किसी ने चर्चा नहीं की, उस वीडियो किसी ने नहीं बताया। हमने बच्चियों के साथ उन्होंने जो प्रोजेक्ट बनाए वहां देखने गए, उनकी तारीफ की है। बच्चियों के एक अकाउंट खुले कि नहीं खुले, उन बच्चियों से मैंने पर्सनली पूछा है। मोदी जी से संबंधित जितनी योजनाएं उनके लाभ है बच्चों आपके लिए, आपने लिए कि नहीं लिए, उनके बारे में मैंने उनसे बात की है। तो कहने का तात्पर्य कुछ लोगों की राजनीति चल नहीं रही है, कुछ लोगों को पच नहीं रहा है देश का सौहार्द और प्रेम, वो इस प्रकार का माहौल खराब करके और देश में कहीं ना कहीं ये अपना राजनीतिक रोटियां सेकने की योजना में है, लेकिन चलेगा नहीं ऐसा। अब सब लोग समझ गए हैं इन लोगों की योजना और हरकतें। इन्होंने अब तक सबको डिवाइडेशन करके ही काम किया है, लेकिन अब देश एक हो चुका है, संगठित हो चुका है।
लेकिन रफी रफीक खान और जो दूसरे अमीन कागजी जो विधायक हैं, उन्होंने कहा कि बाबा जो हैं वो धार्मिक तूल देने की कोशिश कर रहे हैं और माहौल खराब कर रहे हैं, और बच्चियां ये कह रही हैं कि हम हमारा हिजाब नहीं हटाएंगे।
हिजाब हटाने की बात नहीं है, ड्रेस की बात है। हिजाब की बात नहीं हो रही, यहाँ ड्रेस की बात हो रही है कि स्कूल ड्रेस में बच्चे बच्चियों को होना चाहिए, स्कूल ड्रेस पहन के आनी चाहिए। बच्चों को बच्चियों को अलग अलग दूर दूर न बैठाते हुए दोनों को आपस में बैठना चाहिए। दोनों समाज संप्रदाय के आपस में एक दूसरे से बातचीत करें, बैठें, पढ़ाई का माहौल रहे और पढ़ाई पर ही वो लोग केंद्रित रहें, न कि और चीज़ों में फंसें। यही मेरा निवेदन है।
लेकिन मैंने देखा अभी जब हम वहाँ गए थे, कुछ बहुसंख्यक बच्चियां और अल्पसंख्यक बच्चियां आपस में तकरार करने लग गई, झगड़े की स्थिति आ गई है। तो ये राजनीतिक जिस तरीके से वहाँ धरने प्रदर्शन में लोग शामिल हुए, विधायक शामिल हुए जाकर के, क्या लग रहा है किस तरफ लेके जा रहे हैं भविष्य?
बच्चों को बच्चों को पढ़ने से रोकना चाहते हैं ये लोग। ये लोग चाहते नहीं बच्चे पढ़ें, मुख्य धारा से जुड़ें और बच्चों में इस प्रकार की जो चीज़ें डाल रहे हैं ये ये चीज़ें बंद हो जाएगी इनकी जो चाहते हैं ये। इसलिए ये लोग क्या ऐसा माहौल बना रहे हैं कि बच्चे पढ़ ना पावे।
तो आप थे विधायक balmukundacharya जी का कहना था कि माहौल इस तरह का बनाया जा रहा है, इसमें राजनीति का समावेश हो गया है, बच्चे पढ़ नहीं पाए, ये कोशिश की जा रही है, लेकिन ये चलने नहीं दिया जाएगा। कैमरामैन भवानी सिंह शेखावत के साथ भंवर पुष्पेंद्र, टाइम्स नाउ Navbharat.